नमस्ते फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग gynecomastia की सर्जरी जो प्लान कर रहे हैं, मैं आपको उनकी Marking दिखाना चाहता हूँ क्विकली। Grade 2A Gynecomastia है, सो हम अंडरस्टैंड करते हैं कि किस तरह हम लोग, सो, जैसे आप जानते हैं मैं फोटोज़ नहीं दिखाता, पेशेंट के फेस नहीं दिखाता हूँ ताकि कॉन्फिडेंशियलिटी ना डिस्टर्ब हो, बट क्लियर कट आप देख पा रहे हैं Grade 2A Gynecomastia। इस तरफ मुड़ जाएँ जरा प्लीज़। सो क्लियर कट दिख रहा है कि साइड्स में कोई ब्रेस्ट रोल्स नहीं है, चेस्ट की प्रोजेक्शन है, निपल पफीनेस है, बहुत सिवियर पफीनेस है जो प्रूव करता है कि नीचे इसके नीचे ग्लैंड है बहुत बड़ा। सो पफी निपल इंडिकेट करता है ग्लैंड को। इसके अलावा थोड़ा थोड़ा फैट है, ऊपर बहुत ज़्यादा फैट नहीं है, साइड में इधर थोड़ा सा फैट है, इस एरिया में कंप्लीट इस एरिया में हमारा फैट है। सो, यहाँ से इस पॉइंट से एंट्री की जाएगी, इस डायरेक्शन में लाइपोसक्शन की जाती है ऑल अलोंग, यहाँ से यहाँ तक जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो पूरा एक डायरेक्शन में ऐसे जाके इस फैट को सक आउट कर लेते हैं। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे छोटा सा इंसिजन लगाया जाता है जिसमें से ग्लैंड को हम लोग निकाल देते हैं। सेम दूसरी साइड पे यहाँ से एंट्री पॉइंट होगा हमारा, एंड ये निशान कभी भी नज़र नहीं आता। इनफैक्ट जो सर्जरी का भी निशान होता है जहाँ से ग्लैंड निकालते हैं वो भी नज़र नहीं आता। बहुत सारे डॉक्टर्स मैंने देखा है वो यहाँ कहीं पे निशान देते हैं, और मैंने अभी एक बॉम्बे में एक पेशेंट की सर्जरी करी थी, उन्होंने भी दिल्ली में एक रिनाउंड plastic surgeon से सर्जरी करी थी, उन्होंने यहाँ पे कट दे रखा था। तो वो ये सब कहते हैं कि हम निपल के ऊपर कट नहीं देते हैं, दिखता है नहीं है, बट आप सोचें यहाँ का निशान तो नज़र ही नहीं आएगा because ये छुप जाता है फोल्ड्स में, लेकिन ये इतना बड़ा निशान या ये साइड में निशान ना दिखे और ऑटोमेटिकली गायब हो जाए, ये तो कॉमन सेंस बताएगी कि पॉसिबल नहीं है। इसीलिए always stick with what is practical, जो सही है उसको समझिए और फिर वैसे ही ट्रीटमेंट्स कीजिए। इन साइड्स के नीचे के ये उल्टे सीधे जो इंसिजन्स लोग लगा देते हैं उसके चक्करों में मत आइए, because in the end result matters and scarlessness is very important. So इस तरह से हम लोग प्लान करते हैं। ये मैं ज़रूर दिखाना चाहता था आपको कि किस तरह Grade 2 की Planning होती है।